Hello viewers, welcome to Rihana's recipes. आज हम बनाएंगे बहुत ही यम्मी रेसिपी, ये है ब्रेड मलाई रोल। आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए, बनाना बहुत आसान है, बहुत ही जल्दी बन जाएगा। आप भी परफेक्ट से रेसिपी बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिए ताकि बिना डाउट के आप भी बना सके। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलो रेसिपी बनाना शुरू करेंगे।
ब्रेड मलाई रोल बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है देखेंगे। इसके लिए आठ से दस मिल्क ब्रेड स्लाइस ले लेंगे। ये स्वीट मावा बनाने के लिए दो टेबलस्पून बटर ले ली हूँ। आप बटर नहीं डालना चाहे तो दो टेबलस्पून घी भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ कप दूध ले लेंगे, दो से तीन टेबलस्पून चीनी, एक से डेढ़ कप जितना मिल्क पाउडर। रबड़ी बनाने के लिए यहाँ पे मैं दो कप दूध ले ली हूँ। दो से तीन टेबलस्पून मिल्क पाउडर ले लेंगे, हाफ कप चीनी। आप मीठा पसंद करेंगे तो थोड़ा एक्स्ट्रा ले लीजिए। हाफ टी स्पून इलायची पाउडर, थोड़ा सा सैफरान। अब स्वीट मावा बनाने का प्रोसेस देखेंगे। इसके लिए एक पैन लेंगे, गैस को ऑन कर देंगे, पैन में बटर ऐड कर देंगे, बटर को मेल्ट होने देंगे। बटर मेल्ट होने के बाद इसमें आधा कप दूध ऐड कर देंगे, चीनी ऐड कर देंगे, चीनी को मेल्ट होने देंगे। दूध गर्म हो गया है और चीनी मेल्ट हो गई है। अब एक दूध का पाउडर ऐड कर देंगे। पाउडर ऐड करने के बाद अच्छा सा मिक्स कर देंगे, मीडियम फ्लेम पे रख के चलाते हुए ये अच्छा सा थिक होने तक पकाएंगे। लगातार चलाते रहना है। देखो ये अच्छा सा थिक हो गया है, स्वीट मावा रेडी हो गया है। गैस को ऑफ करके साइड में रख दीजिए ठंडा होने तक। अब रबड़ी बनाने का देखेंगे प्रोसेस। इसके लिए दूध गर्म कर देंगे। इसमें दूध में से थोड़ा सा मैं दूध लेके सैफरान में ऐड कर रही हूँ, तब तक कलर निकलेगा सैफरान से। अब चीनी ऐड कर देंगे, अच्छा सा मिक्स कर देंगे। नेक्स्ट मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे, अच्छा सा मिक्स कर देंगे। जल्दी ही पक जाएगी, पाँच से दस मिनट के अंदर ही, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। अब इलायची पाउडर डाल देंगे, सैफरान भिगो के रखे हुए सैफरान के धागे डाल देंगे, अच्छा सा मिक्स कर देंगे। दो तीन मिनट तक पकाएंगे बस, जल्दी ही पक जाएगी। ये रबड़ी तैयार है। गैस को ऑफ करके रबड़ी को अच्छा सा ठंडा होने देंगे। नेक्स्ट प्रोसेस, ब्रेड स्लाइस लेके ये एडजस्ट कट कर देंगे। इसी तरह पूरे ब्रेड स्लाइस के एडजस्ट कट कर देंगे। ये बचे हुए ये एडजस्ट से वड़ा कैसा बनाते हैं मेरे सिंपल फूड चैनल में देख सकते हैं, मैं लिंक लास्ट में दे दूंगी। अब ब्रेड स्लाइस को बेलन लेके बेल देंगे इसी तरह।
पूरे ब्रेड स्लाइस को भी इसी तरह बना लेंगे। देखो, अब नेक्स्ट प्रोसेस, इस स्वीट मावा लेके थोड़ा सा क्वांटिटी इसी तरह रोल बना देंगे। मैं आठ ब्रेड स्लाइस ले ली हूँ तो आठ मावा के रोल बना लूँगी। देखो, आठ बना दी हूँ मैं रोल्स। यहाँ पे मैं गार्निश के लिए थोड़े से चर्री ले ली हूँ, थोड़ा सा दरदरा पिसा हुआ पिस्ता ले ली हूँ। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर ले सकते हैं। रबड़ी भी ठंडी हो गई है अच्छा सा, मैं थोड़ी देर फ्रिज में रखी थी, अच्छा सा ठंडी हो गई है। अब साइड में रख देंगे। अब बेल के रखे हुए ब्रेड स्लाइस लेके ये मावा को इसी तरह रख के मोड़ देंगे। इसी तरह एक ट्रे में या बॉल में रख लीजिए। इसी तरह पूरे ब्रेड मावा रोल्स बना दूंगी मैं। देखो, मैं पूरे बना दी हूँ। अब बना के रखे हुए ये रबड़ी को ऐड कर देंगे। अब कितनी चाहे तो उतनी डाल सकते ही, मैं थोड़ा ज़्यादा ही डालूंगी। थोड़ी देर के बाद रबड़ी ये ब्रेड स्लाइस पूरे ये ब्रेड में ऑब्जर्व हो जाता है रबड़ी। अब गार्निश कर दूंगी पिस्ता से। मैं इसी तरह गार्निश कर रही हूँ। आप चाहे मन चाहे कहीं सा भी कर सकते हैं गार्निश, ड्राई फ्रूट से भी। मैं यहाँ पे सिर्फ पिस्ता ही यूज़ करी हूँ, आप काजू बादाम भी यूज़ कर सकते हैं। इस सेंटर में चेर्रीज रख दूंगी। एक मैं अलग से रोल छोटी प्लेट में निकाल दी हूँ, इसको भी गार्निश कर दूंगी। देखो बनके तैयार हो गया है टेस्टी ब्रेड मावा रोल। अब चाहे तो और थोड़ा ठंडा करके भी सर्व कर सकते हैं। एक पंद्रह से बीस मिनट तक फ्रिज में रख दीजिए आप, इसके बाद सर्व कर दीजिए ठंडा ठंडा ब्रेड मावा रोल्स को। कैसी लगी फ्रेंड्स आज की रेसिपी? मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो वीडियो के नीचे दिया हुआ लाइक बटन को प्रेस कीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। कैसी लगी कि मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए। अब तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ। Thank you for watching.